नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारी YouTube चैनल में, आज हम जानेंगे कि किस प्रकार से LLP के Designated Partner को हम अपॉइंट करते हैं, तो उसके लिए सबसे पहले हमें जिस चीज की आवसकता होती है, वो है Digital Signature. Designated Partner का Digital Signature होना भहुती आवसक है, अब जो Digital Signature है, उसको प्राप्त करने के लिए हमें पांच चीजों की आवसकता होती है, पैन कार्ड, आधार कार्ड, फोटो, इमेल आड़नी और फोन नमबर, अगर ये पांच चीज हमारे पास हैं, तो मासानी से Digital Signature एप्लाई कर सकते हैं. Digital Signature एप्लाई होने के बाद, इनकमिंग बेजनेटेड पार्डनर को दिन एप्लाई करना होता है, उस दिन को एप्लाई करने के लिए, एड्रस प्रूफ, एडड़नेंटी प्रूफ की आप सकता होती है, अगर ये दोनों चीज हमारे पास हैं, तो मासानी से दिन एप्लाई कर सकते हैं, अब देखे, Digital Signature हो गया, बेन हो गया, अब आता है Resolution, जो इनकमिंग पार्डनर आ रहा है, उसके लिए बागी के पार्डनर की Consent होना वह जरूरी है, तो वो Consent Resolution के माद्यम से हम देते हैं, जो कि इसमें ये बोला जाता है कि हम Designated Partner को एड़ करने के लिए सहमत है, इसके बाद आता है Supplementary Partnership, उसमें नए पार्डनर की Contribution, Profit Sharing देखे, इत्यादी बातों का हावाला दिया जाता है, और पांचमा जो इसमें पॉइंट है, वो है, Consent Letter of Income Partner will be taken in writing, और रहाल मैं नहीं चलता है, इसको राइटिंग में लेना पड़ता है, अब देखे दोस्त हमारे पास Dissus Sigurator हो गया, DIN हो गया और हमने Resolution भी पास करा लिया, Partner से, Supplementary Partnership भी हो गयी, और Concern Letter भी हो गया, अब सारी चीज हमारे पास तैयार है, अब उन सारी चीजों के आधार पर हम अपने form को Fill कर सकते हैं, तो जो form फाइल करना होता है, mca.gov.in की site पर उस form का नाम है, L from for joki within 30 days appointment करना होटा है साथ इस बात का भी ध्यान डगना है कि form for it can't exist mp4 के साथ में जाएगा और उसको फाइल करने के बाद फाइलैंट हम mc.gov.in की साइट पर देख सकते हैं की हमारा जो पाड नहीं हो रहा है । एक नहीं हो रहा है और दूसरा और लास्ट पॉंट जो हमारा इसमें है वो है कि 3 & 4 अगर हम टाइम से फाइल नहीं करते तो हमें सौर्वे बाड़े की एडिशनल फीज भी फिल करना अब दोस्तों हम सुरू करते हैं फॉंट को फिल करना तो इसकी लिए सबसे पहले की यहां ऐसे यตऊला की प्रेशनल की प्रेंट की वसमें होना चाहिए तबें इसको फाइल कर पाएंगे तो देखे दोस्तो LLP form 4 में सबसे पहले पॉंड में LLP IN हमें डालना होगा और उसको pre-fill करेंगे तो पॉंड 2A एंड 2B pre-fill अपने आप हो जाते हैं email ID हमें डालनी है 3A में हमें बताना है कि कितने partner को हम यह add कर रहे हैं और बी में पार्टनर चुकि ऊपर 3A में डेजाइंटेट पार्टनर के लिए दिया गया है और 3B में partners के लिए दिया गया है तो हम पॉंड करने डेजाइंटेट पार्टनर तो हमें सबसे पहले 3A में मडाना है यहां डालेंगे फोर्ट में आएगा चूकि उपर बन है तो यहां भी बन के लिए फाइल किया जा रहा है फोर्ट के ए पॉंट में अबॉंट्मेंट पर टिक करेंगे और डेट अब जो भी जी स्टेट में पॉंट किया गया है वो डेट यहां पर आएगी उसके बाद है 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 यहां डालना होता है उसके बाद आते हैं फिप्त नमबर में चूंकि हम बॉड़ी पॉर्प्रेट का कोई नोमिन अहां पॉंट नहीं कर रहा है तो यहां जीर हो आएगा इसको बिलेंग छोड़ देंगे इसके बाद आ जाता है इसमें आठ नमबर का पॉंट आठ नमबर के पॉंट में अगर तो फिर हम यहां पर एड़ करना होता है चूंकि हमारे के सिंगल पार्टनर को एड़ करका हम दिखा रहे हैं आपर तो इसमें नो लिखेंगे और उसके बाद यहां पर अटेच करना है फर्स्ट वाले पॉंट में क्योंकि सीजेशन का कोई मैटर नहीं है सीजेशन का हम अगली वीडियो के मादल में से बताएंगे उसके बाद इस्टेट्मेंट के दोनों चेक असवत पर हम किलिक कर देंगे यह देखिए और यहां पर डीपाइन नमबर जो ऑथराइब और रिजुशन में किसको किया गय देखिए लिए उसका डीपी नमर में डाल देंगे और सब्सक्राइब करने के बाद यह मैसे जाज़ता है फिर यहां पर हमें प्रीज कूटनी वाला यह इसके बगल में बॉक्स दिया हुआ है वह हाई लग हो जाता है और उसको करने के बाद अगर ऐसा में जाता है कि no error found then उसकेस में हमारा form successfully filled हो गया है अब हम इस पर देश्टर से नीचरादी लगा कर आरुसी की साइट पर फाइल कर सकते हैं तो दोस्तों आपने जाना कि किस प्रकार से किस प्रकार से हमें form 4 फिल करना है और उसके बाद आरुसी की साइट पर हम फाइल करेंगे तो यह आपने जाना और अगर आप को यह चैनल यह यूटूब को वीडियो में आरा अच्छा लगा हो तो से सब्सक्